अब हर सप्ताह एलपीजी गैस सिलेंडर की कीमत में होगा बदलाव, जाने पूरा मामला। जी हां, तेल कंपनियां अब हर सप्ताह एलपीजी सिलेंडर की कीमत की समीक्षा करेंगी। समीक्षा में सिलेंडर की कीमत घटाने या बढ़ाने पर निर्णय लिया जाएगा। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार सार्वजनिक तेल कंपनियां इसकी तैयारी में जुटी हैं। साथ ही वितरक के प्रबंधक भी अपने स्तर पर तैयारी में जुटे हैं। उल्लेखनीय है कि इसके पहले एलपीजी सिलेंडर की कीमत माह में एक बार तय होती रही। तेल कंपनियों के अधिकारियों की माने तो यह प्रावधान कंपनी को हो रहे घाटे को कम करने के लिए शुरू किया जा रहा है। पहले अगर पिछले माह में गैस की कीमत कम होती थी तो पूरे एक माह तक कंपनी को नुकसान उठाना पड़ता था, लेकिन नई व्यवस्था लागू होने के बाद एक सप्ताह के बाद ही उस पर काबू पाया जा सकता है। एसबीआई ने फिर ग्राहकों को चेताया, नहीं मानी सलाह तो खाली हो जाएगा बैंक अकाउंट। जी हां, अगर आपका बैंक खाता देश के सबसे बड़े बैंक भारतीय स्टेट बैंक में है तो यह खबर आपके लिए महत्वपूर्ण है। एसबीआई ने अपने ग्राहकों को धोखाधड़ी को लेकर एक बार फिर सावधान किया है। बैंक ने ट्वीट कर कहा कि जालसाज सोशल मीडिया पर फर्जी या भ्रामक मैसेज भेज रहे हैं। ये मैसेज देखने में एसबीआई की ओर से आए हुए लगते हैं, लेकिन ये फर्जी हैं। इनसे बच कर रहें। अगर आपने इसका ध्यान नहीं रखा तो आपका खाता खाली हो सकता है। एसबीआई ने अपने ट्वीट में कहा, हम ग्राहकों से अनुरोध करते हैं कि वे सोशल मीडिया पर एसबीआई की ओर से आए फेक या भ्रामक मैसेज से सतर्क रहें। साइबर क्रिमिनल्स अक्सर लोगों को ठगने के लिए लोगों को बैंक या टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर के नाम से लिंक भेजते हैं। कोरोना काल में कैसे मनेगा नया साल, राजस्थान और तमिलनाडु में न्यू ईयर पार्टी को लेकर बैन। जी हां, पूरे देश में कोरोना का कहर अभी भी बरकरार है। लोगों से अब भी एहतियात बरतने की उम्मीद की जा रही है। खासकर उत्सव के मौसम में अब जब नया साल करीब है तो देश भर में कई राज्यों ने नए साल को लेकर कोरोना गाइडलाइंस जारी की है और लोगों से घरों में रहने की अपील की। कोविड नाइन्टीन महामारी की रोकथाम सुनिश्चित करने के लिए राजस्थान सरकार ने नए साल की पूर्व संध्या पर दिवाली की तरह बैन लगाने का फैसला किया। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने लोगों से घर पर नए साल की पूर्व संध्या मनाने और पटाखे फोड़ने या बाहर इकट्ठा होने से बचने की अपील की। तमिलनाडु सरकार ने भी आज कोरोना वायरस के प्रसार को रोकने के प्रयासों के तहत 31 दिसंबर और 1 जनवरी 2021 की रात को समुद्र तटों, होटलों, क्लबों और रेस्टोरेंट पर नए साल की पार्टी करने पर प्रतिबंध लगा दिया है।
टेंट सिटी बन गया सिंघू बॉर्डर, ठंड से बचने के लिए बना माकूल आशियाना, अंदर है तमाम सुविधाएँ। जी हां, तापमान में गिरावट और आंदोलन में महिलाओं की बढ़ती संख्या के बाद सिंघू बॉर्डर अब टेंट सिटी का रूप ले चुका। 27 दिनों से कृषि कानूनों को रद्द कराने की मांग पर डटे किसानों के लिए दिल्ली हरियाणा राजमार्ग पर ट्रोलियां अब सोने के लिए पसंदीदा जगह बन गई। किसानों द्वारा अपनी अपनी ट्रॉली को ठंड और बारिश से बचाने के लिए तैयार कर लिया गया है ताकि रात के वक्त किसी को ठिठुरती सर्दी का एहसास न हो। दोस्तों, अगली खबर जानने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को बनाने में मुझे बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, तो इस मेहनत के लिए वीडियो को एक छोटा सा लाइक जरूर करें। मुंबई के क्लब में सुरेश रैना, गुरु रंधावा सहित कई सितारे गिरफ्तार। जी हां, कोरोना के नियमों का उल्लंघन करने पर महाराष्ट्र सरकार ने एक्शन लिया है। मुंबई के एक क्लब में पार्टी करने के दौरान पुलिस ने कई हाई प्रोफाइल सेलिब्रिटीज को गिरफ्तार में ले लिया है। पुलिस ने इस छापेमारी में कई कलाकार और खिलाड़ियों को हिरासत में ले लिया, जिसमें पूर्व भारतीय क्रिकेटर सुरेश रैना समेत 24 लोग शामिल हैं। जानकारी के मुताबिक मुंबई के ड्रैगन फ्लाई नाम के एक पब में देर रात करीब तीन बजे पुलिस ने रेड की। इस पार्टी में कोरोना के नियमों का पालन न करते हुए 24 लोगों को गिरफ्तार किया गया, जिनमें क्रिकेटर सुरेश रैना, सिंगर गुरु रंधावा, बादशाह समेत अन्य लोग शामिल थे, जिनमें सात लोग क्लब स्टाफ के थे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सुजैन खान भी इस पार्टी में शामिल थी। जो बाइडेन ने लाइव टीवी पर लगवाई कोरोना वैक्सीन, लोगों से भी की ये अपील। जी हां, अमेरिका के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बाइडेन ने कोरोना वायरस का वैक्सीन लगवाया है। 78 वर्षीय जो बाइडेन ने लाइव टीवी पर कोरोना वैक्सीन का पहला डोज लिया है। जो बाइडेन कोविड 19 के हाई रिस्क ग्रुप में आते हैं। जो बाइडेन ने फाइजर की ओर से बनाई गई कोरोना वैक्सीन की डोज ली है। हाल ही में अमेरिका के फाइजर वैक्सीन को आधिकारिक मंजूरी मिली है। जो बाइडेन ने कोरोना वैक्सीन की डोज लाइव टीवी पर ली। जाने समझे घटती कच्चे तेल की कीमतें, क्यों बढ़ रहे पेट्रोल के दाम। जी हां, भारत अपनी जरूरत का पिचासी फीसदी से ज्यादा कच्चा तेल बाहर से खरीदता है। कच्चा तेल बैरल में आता है, एक बैरल यानी एक सौ उनसठ लीटर। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमत अभी मिनरल वाटर के एक बोतल जितनी है। पेट्रोलियम प्लानिंग और एनालिसिस सेल के मुताबिक दिसंबर में कच्चे तेल की कीमत तीन हजार सात सौ पचास रुपये प्रति बैरल की थी। एक बैरल में एक सौ उनसठ लीटर कच्चा तेल मिल रहा है। दरअसल जून 2010 में सरकार ने तय किया कि अब से पेट्रोल की कीमतें सरकार नहीं बल्कि तेल कंपनियां ही तय करेंगी। उसके बाद अक्टूबर 2014 में डीजल की कीमतें तय करने का अधिकार भी तेल कंपनियों को ही दे दिया गया।
अप्रैल 2017 में तय किया गया कि अब से रोज ही पेट्रोल डीजल के दाम तय होंगे। उसके बाद से ही हर दिन पेट्रोल डीजल के दाम तय होने लगे। तर्क दिया गया कि इससे कच्चे तेल की कीमतें घटने बढ़ने का फायदा आम आदमी को पहुंचेगा, तेल कंपनियां भी फायदे में रहेंगी। इससे आम आदमी को फायदा नहीं हुआ, लेकिन तेल कंपनियों का मुनाफा बढ़ता चला गया। जब अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल के दाम घट रहे थे तो सरकारों ने कर बढ़ाए। जब कच्चे तेल के दाम बढ़े तो न सरकार ने कर कम किए और न ही तेल कंपनियों ने अपना मुनाफा कम किया। इससे सारा बोझ आम आदमी पर पड़ने लगा। अब स्थिति यह है कि पूरी दुनिया में पेट्रोल डीजल पर सबसे ज्यादा कर हमारे देश में लिया जा रहा है। लगातार तीन दिन बंद रहेंगे बैंक, समय पर निपटा लें अपने काम। जी हाँ, इस हफ्ते लगातार तीन दिन बैंक बंद रहने वाले हैं, इसलिए अगर आपको कोई बैंकिंग कार्य निपटाना है तो बैंकों की छुट्टियों के बारे में अवश्य जान लें। बैंक हर महीने के दूसरे और चौथे शनिवार को बंद रहते हैं। इस बार 26 दिसंबर को महीने का चौथा शनिवार पड़ रहा है, इसके चलते बैंक बंद रहेंगे। इसके बाद 27 दिसंबर रविवार को साप्ताहिक अवकाश है, जिसके चलते बैंक बंद रहेंगे। वहीं 25 दिसंबर शुक्रवार को क्रिसमस का त्योहार होने के चलते राष्ट्रीय अवकाश रहेगा। इसके चलते इस दिन बैंकों में छुट्टी रहेगी। ऐसे में इस हफ्ते आपको बैंकों से जुड़ा कोई कार्य करना है तो उसे गुरुवार तक ही निपटा लें, क्योंकि उसके बाद 25, 26 और 27 दिसंबर को बैंकों की छुट्टियां रहेंगी। लगातार तीन दिन तक देश के लगभग सभी जोन में बैंक बंद रहेंगे।